हेलो एवरीवन, मैं नंदिनी अपने यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पे मैं पेटीकोट की stitching बता रही हूँ और यहाँ पे मैंने पेटीकोट को कट कर लिया था। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग का जो कली होता है वो 6 कली होता है, दो चौड़ी कली होती है और दो और 4 कली पतली होती है। तो हमको क्या करना है कि एक चौड़ी वाली कली और दो पतली वाली कली को अटैच कर लेना है एक ही में। और यहाँ पे देखिए हमने अटैच कर लिया है एक कली को और एक पार्ट बनाएंगे और फिर हम दूसरा पार्ट बनाएंगे। तो पहले हम फर्स्ट कली को ज्वाइंट कर लिए हैं। अब यहाँ पे हमको ये वाला कली उठा करके इसका जो तिरछा साइड होता है इसमें अटैच कर देंगे। तिरछे साइड को तिरछे में ही अटैच करते हैं। और देखिए यहाँ पे हम अटैच कर रहे हैं। से आप अगर स्टिच करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पे मैंने जो फर्स्ट पार्ट है उसको कंप्लीट कर लिया है। तो देखिए हम यहाँ पे पूरा स्टिच कर लिए। यहाँ पे देखिए आप कितना सुंदर से हमारा जो फर्स्ट पार्ट अटैच हो गया इसका कली। और अब हम सेकेंड पार्ट को लेंगे और सेकेंड पार्ट को जैसे हमने फर्स्ट वाला अटैच किया था वैसे ही हमको सेकेंड पार्ट भी अटैच कर लेना है कली को। और जो चौड़ा कली है उसमें हम अटैच कर रहे हैं पतली वाली कली को। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट कली को अटैच कर लिया और देखिए बहुत इजी मेथड है ये, आ, कोई दिक्कत नहीं होती है पेटीकोट की stitching करने में। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। अब हमको सेकेंड कली भी अटैच कर लेना है सेकेंड पार्ट में। तो यहाँ पे हम अपना सेकेंड पार्ट का जो सेकेंड कली है उसको अटैच कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसका भी स्टिच कर लिया। तो यहाँ पे हम कंप्लीट कर लिए। अब हमको दोनों पार्ट को एक दूसरे के ऊपर रखना है और ये हमारी सीधी साइड है, ये भी हमारी सीधी साइड है। दोनों को, दोनों सीधी साइड एक तरफ रखना है और फिर हमको एक तरफ पूरा स्टिच कर लेना है। यहाँ पे दोनों पतली साइड ही आपको मिलेंगी स्टिच करने के लिए। तो यहाँ पे आप पूरे में आप स्टिच कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने स्टिच कर लिया।
बहुत ही इजी मेथड है ये। अब ये देखिए हमने पूरा स्टिच कर लिया है और यहाँ पे हमको फाइव इंच का एक फोल्ड फोल्ड करना होता है। तो यहाँ फाइव इंच का हम फोल्ड करेंगे, पहले हाफ इंच फोल्ड करेंगे, फिर एक और हाफ इंच को फोल्ड करके उस पर हम स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने अपना स्टिच कंप्लीट कर लिया। अब हम दूसरी साइड भी ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे फाइव इंच का। यहाँ पे देखिए मेरा जो पेटीकोट है वो रेडी है, इसमें बेल्ट अटैच करना है। तो चलिए हम यहाँ से बेल्ट अटैच कर लेते हैं। हमको सीधी साइड ऊपर रखनी है और जो बेल्ट है उसको नीचे रखना है और इस तरह से हमने अपना बेल्ट कंप्लीट स्टिच कर लिया। अब हमको जो नीचे बेल्ट बेल्ट का पार्ट था उसको हम पेटीकोट के ऊपर सीधी साइड की तरफ हाफ इंच लेते हुए जहाँ पे हमने स्टिच लगाई थी उसी पे फिर ये रख करके मोड़ करके और हमको फोल्ड हाफ इंच का फोल्ड करना है और जो हमने स्टिच की थी उसी पे स्टिच करना है एक बार और। तो इसको हम स्टिच कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमने स्टिच कंप्लीट कर लिया। सो गाइज़ ये बहुत ही इजी मेथड है। इस तरह से आप पेटीकोट बनाएंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी और बहुत ही जल्दी ये पेटीकोट रेडी हो जाती है। तो यहाँ पे हमारा जो अब पूरा पेटीकोट का बेल्ट जॉइंट हो गया है। अब हम साइड में भी एक स्टिच लगा लेंगे और इसको पूरा हम फोल्ड कर देंगे अच्छे से। और देखिए हमने जो साइड में स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पे नीचे हम डेढ़ इंच का फोल्ड करेंगे और पूरे पूरे राउंडिंग में हम stitching कर लेंगे। तो यहाँ पे डेढ़ डेढ़ इंच का पूरे में हमको स्टिच करना है। तो चलिए देखिए हम यहाँ पे पूरा अपना स्टिच कंप्लीट कर लिए और ये मेरा पेटीकोट देखिए बनकर। तो अब हमने यहाँ पे एक डोरी बनाना है और हम यहाँ पे डोरी बनाने के लिए वन इंच का स्ट्रिप पहले ही कट कर लिया था फैब्रिक में से। तो यहाँ पे हम वन इंच का स्ट्रिप देखिए इसको हमको डोरी बना लेना है। तो यहाँ पे हमने डोरी कंप्लीट बना लिया। तो यहाँ पे मेरा फाइनली ये पेटीकोट रेडी है। और ये video आप लोग को थोड़ा भी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा कि आपको video कैसी लगी। Thank you.